Hello students, welcome to Magnet Brains. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। आज की वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देती हूँ, Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है free of cost quality education from class K to class twelfth. जी हाँ, सही सुना आपने, किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक की कराई जाती है आपको कंप्लीट एजुकेशन, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड। तो करना क्या है, आपको यूट्यूब चैनल पर जाना है एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब, जहां पर आपको CBSE बोर्ड से लेकर अदर स्टेट बोर्ड जैसे कि UP board, MP board, Bihar board जैसे कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। यहाँ तक कि आपको प्रैक्टिस क्वेश्चंस भी यहाँ पर सॉल्व कराए जाते हैं। ई बुक्स एंड E-Notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो करते हैं आज की वीडियो स्टार्ट। मेरा नाम है हशमित कौर एंड मैं हूँ आपकी मैथ्स फैकल्टी। तो आज हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज हम पढ़ेंगे chapter 6, जिसका नाम क्या है, the triangle and its properties, उसकी exercise 6.5। कौन सी एक्सरसाइज सॉल्व करने वाले हैं हम? exercise 6.5 सॉल्व करने वाले हैं। इससे प्रीवियस वीडियो में जो भी मैंने आपको पढ़ाया है वो आपको जाके पहले पढ़ना है, क्योंकि उसी से रिलेटेड क्वेश्चंस exercise 6.5 में पूछे जाएंगे। क्या पढ़ाया था मैंने? पाइथागोरस थ्योरम आपको पढ़ाई थी, उसका फॉर्मूला बताया था एंड इनफैक्ट उससे रिलेटेड हमने एग्जाम्पल्स भी सॉल्व किए थे। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले जाके तो वो वीडियो देखनी है एंड then फिर exercise 6.5 पर आना है, ठीक है। तो करते हैं exercise 6.5 स्टार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है? PQR is a triangle. PQR क्या है? PQR हमारा ट्राइंगल है, ठीक है। राइट एंगल्ड एट P, और ट्राइंगल कैसा है? राइट एंगल ट्राइंगल है, ठीक है। P point पे क्या बन रहा है? राइट एंगल बन रहा है। PQ is equals to 10 centimeter, PR is equals to 24 centimeter और हमें निकालना क्या है? हमें निकालना है QR। क्या निकालना है? QR निकालना है, ठीक है। इतना समझ में आया? तो सबसे पहले तो सबसे पहले हम क्या बना देंगे? हम बना देंगे ट्राइंगल, वो भी कैसा ट्राइंगल? राइट एंगल ट्राइंगल, ठीक है। ये हमने बना दिया क्या? राइट एंगल ट्राइंगल बना दिया है, ठीक है। उसमें बोल रहे हैं कि राइट एंगल कहाँ पे हो रहा है? P पे हो रहा है। राइट एंगल कहाँ पे हो रहा है? P पे हो रहा है। मतलब ये जो पॉइंट है ये P है, क्योंकि यहाँ पे क्या बन रहा है? राइट एंगल बन रहा है, ठीक है। इतना समझ में आया? अब P यहाँ पे है तो दूसरा हम नाम दे देते हैं यहाँ पे Q, और यहाँ पे हम नाम दे देंगे क्या? R नाम दे देंगे, ठीक है। इतना समझ में आया? उसके बाद हमें क्या दे के रखा है? PQ कितना है? 10 सेंटीमीटर। क्या दे के रखा है? PQ टेन सेंटीमीटर दे के रखा हुआ है पी क्यू, ठीक है। उसके बाद बोल रहे हैं पी आर जो है, पी आर जो है वो कितना है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है ये क्यू आर। अब ये क्यू आर आपको क्या दिख रही है, ये क्यू आर हमें दिख रही है, ये क्या है, हाइपोटेन्यूज, ठीक है। इतना समझ में आया। पी आर हमें क्या दिख रहा है, पी आर हमें दिख रहा है क्या है, परपेंडिकुलर, ठीक है। और ये जो पी क्यू है वो हमें क्या दिख रहा है, पी क्यू हमें दिख रहा है बेस, ठीक है। इतना समझ में आया। तो अब हमें क्या करना है, कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, कौन सी थ्योरम यूज करेंगे, जो हमने पढ़ी है थ्योरम, पाइथागोरस थ्योरम, वही हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे बाय पाइथागोरस थ्योरम। फॉर्मूला क्या पढ़ा था हमने, फॉर्मूला हमने पढ़ा था hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है, यही हमने पढ़ा था। तो हमें क्या दिख रहा है, हमें दिख रहा है हाइपोटेन्यूज क्या है, क्यू आर जो है वो हाइपोटेन्यूज है और उसी की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्यू आर का square is equal to perpendicular square. अब परपेंडिकुलर हमें क्या दिख रहा है, परपेंडिकुलर हमें दिख रहा है पी आर, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, पी आर का स्क्वायर। और बेस हमें क्या दिख रहा है, बेस हमें दिख रहा है पी क्यू, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, पी क्यू का स्क्वायर। अब हमें क्या करना है, अब हमें वैल्यू पुट करनी है। क्यू आर की वैल्यू हमें नहीं देकर रखी तो हम उसे एज इट इज लिख देंगे क्यू आर का स्क्वायर, क्योंकि क्यू आर तो अभी हमें फाइंड करना है, ठीक है। अब पी आर की वैल्यू क्या दे के रखी है, पी आर की वैल्यू यहाँ पे ट्वेंटी फोर दे के रखी है, तो यहाँ पर हम ट्वेंटी फोर का स्क्वायर कर देंगे। बीच में क्या है, प्लस का साइन, हम प्लस का साइन लगा देंगे। नेक्स्ट हमें पी क्यू का स्क्वायर, पी क्यू का स्क्वायर बोल रहे हैं एंड पी क्यू की वैल्यू हमें टेन सेंटीमीटर दे के रखी है, तो यहाँ पर हम पी क्यू की जगह लिख देंगे टेन एंड इसका भी स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, इसे सॉल्व कर देना है। यहाँ पर क्या है, क्यू आर का स्क्वायर, तो यहाँ पे क्यू आर का स्क्वायर लिखेंगे। यहाँ पर क्या है, 24 का स्क्वायर मतलब 24 को हमें 24 से मल्टीप्लाई करना है। फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन कैरी यहाँ पे गया, फोर टू ज़ा एट, एट प्लस वन नाइन, टू फोर ज़ा एट एंड टू टू ज़ा फोर, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, प्लस कर देंगे। यहाँ पे सिक्स आएगा, नाइन प्लस एट हो जाता है सेवनटीन, यहाँ पे वन कैरी आएगी, वन प्लस फोर फाइव। तो आंसर हमारा क्या आ रहा है, आंसर हमारा आ रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स। क्या आंसर आ रहा है यहाँ पे, फाइव सेवेंटी सिक्स हमारा आंसर आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, प्लस का साइन है। अब जब हम टेन का स्क्वायर करेंगे, टेन का स्क्वायर मतलब टेन मल्टीप्लाई बाय टेन, तो हमें पता है क्या आने वाला आंसर यहाँ पे हंड्रेड आने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, इसे सॉल्व कर दिया। अब उसके बाद हमें क्या करना है, यहाँ पर as it is Q R का स्क्वायर लिख देंगे एंड यहाँ पे क्या है, five seventy six plus hundred है। सम करने पे आंसर क्या आएगा, सम करने पे आंसर आ रहा है सिक्स सेवेंटी सिक्स। क्या आ रहा है आंसर, सिक्स सेवेंटी सिक्स हमारा आंसर आ रहा है, ठीक है। हमें क्या करना है, क्यू आर की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पर क्या देके रखा है, Q R square is equals to six seventy six. तो हमें क्या करना होगा, स्क्वायर को हटाना होगा, यही बताया था मैंने। स्क्वायर को हटाएंगे तो अपोजिट साइड में क्या लग जाता है, रूट लग जाता है। स्क्वायर को हटाने पे अपोजिट साइड में लग जाता है रूट, मतलब सिक्स सेवेंटी सिक्स रूट में आ जाएगा, ठीक है। आया समझ में? अब हमें क्या करना पड़ेगा, सिक्स सेवेंटी सिक्स के फैक्टर्स निकालने होंगे। अगर आपको डायरेक्ट करना है तो डायरेक्ट भी कर सकते हो, अगर डायरेक्ट नहीं हो पा रहा है तो आप कैसे कर सकते हो, सिक्स सेवेंटी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन निकाल कर, ठीक है। निकाल कर देख लेते हैं। जब हम सिक्स सेवेंटी सिक्स का प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे तो आंसर क्या आएगा, टू थ्री ज़ा सिक्स, अगेन टू थ्री ज़ा सिक्स, वन कैरी गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन किससे हो जाएगा, टू से, टू वन ज़ा टू, वन कैरी गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन कैरी गया, टू नाइन ज़ा एटीन, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? एंड then फिर किससे हो रहा है, वन सिक्सटी नाइन हो जाएगा थर्टीन की टेबल से, और किसी की टेबल से नहीं होगा, आप करके देख लिए, देख लीजिए। थर्टीन क्या है, प्राइम फैक्टर, प्राइम नंबर है, इसलिए सिर्फ थर्टीन की टेबल से ही हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन डिवाइड, ठीक है। तो थर्टीन थर्टीन से हो जाता है वन सिक्सटी नाइन और थर्टीन वन ज़ा थर्टीन हो जाएगा। तो ये हमने क्या किए, फैक्टर्स निकाल लिए हैं, ठीक है। किसके फैक्टर्स निकाले, सिक्स सेवेंटी सिक्स के। तो यहाँ पर हम लिख देंगे Q R is equals to, factors क्या निकले हैं, two multiply by two multiply by thirteen multiply by thirteen, ठीक है। उसके बाद हमें क्या करना रहता है, उसके बाद हमें क्या करना रहता है, ये हमें पता है क्या रूट है, स्क्वायर रूट है, ठीक है। तो स्क्वायर रूट में हमें क्या बनाने रहते हैं, स्क्वायर रूट में हमें बनाने रहते हैं पेयर्स, ठीक है। तो यहाँ पर एक पेयर बन गया, यहाँ पे एक पेयर बन गया, ठीक है। और हर एक पेयर में से हम एक फैक्टर बाहर निकालते हैं, एक नंबर को रूट से हम बाहर निकालेंगे। तो यहाँ पर पेयर दिख रहा है किसका, टू का। टू हमें टू टाइम्स दिख रहा है, लेकिन निकलेगा सिर्फ एक बार में, मतलब एक ही टू बाहर निकलेगा, ठीक है। थर्टीन हमें टू टाइम्स दिख रहा है, बाहर निकलेगा सिर्फ एक ही थर्टीन, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टीन लिख देंगे। तो जैसे ही हम मल्टीप्लाई करेंगे क्यू आर की वैल्यू क्या आएगी, two multiply by thirteen, answer आएगा हमारा ट्वेंटी सिक्स। ट्वेंटी सिक्स सेंटीमीटर हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। फाइंड क्या करना था, फाइंड हमें क्यू आर करना था। यहाँ पर हमने क्या किया, यहाँ पर हमने क्यू आर की वैल्यू फाइंड कर दी है, ठीक है। इतना आया समझ में, बस इतना सा ही था, इतना ही पूछा गया था। यूज़ क्या करना था हमें, पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करनी थी। तो आप जल्दी से कर लीजिए इसे नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए इस क्वेश्चन को नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या देके रखा हुआ है, next question, question two, A B C is a triangle. अब ए बी सी भी क्या है, एक ट्राइंगल है, राइट एंगल्ड एट सी। कैसा ट्राइंगल है, राइट एंगल ट्राइंगल है, और राइट एंगल कहाँ पे बना हुआ है, सी पे बना हुआ है, ठीक है। A B is equals to twenty five centimetre. हमसे क्या बोल रहे हैं, ए बी की वैल्यू क्या है, साइड ए बी की वैल्यू है ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, और ए सी की वैल्यू क्या है, ए सी की वैल्यू है सेवन सेंटीमीटर। फाइंड बी सी, तो हमें क्या करना है, हमें बी सी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ट्राइंगल ड्रॉ करेंगे। हमने क्या किया, एक राइट एंगल ट्राइंगल ड्रॉ कर लिया, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे बोला गया है राइट एंगल एट सी, तो ये क्या हो जाएगा, ये वाला कॉर्नर सी हो जाएगा, क्योंकि राइट एंगल कहाँ पे बन रहा है, 90 डिग्री का एंगल कहाँ पे बन रहा है, सी पे बन रहा है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, ठीक है। समझ में आया। अब हम मार्क कर लेंगे, यहाँ पे ए मार्क कर लेते हैं, यहाँ पे बी मार्क कर लेते हैं, ठीक है। इतना समझ में आया। अब उसके बाद क्या बोला जा रहा है, ए बी की वैल्यू दे के रखी हुई है 25 सेंटीमीटर। ए बी यहाँ पे ये है, तो ये कितना हो गया, 25 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद बोल रहे हैं ए सी की वैल्यू, ए सी कितना दे के रखा हुआ है, 7 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, 7 सेंटीमीटर, ठीक है। फाइंड क्या करनी है, फाइंड हमें करनी है बी सी की वैल्यू, ठीक है। क्या करनी है, बी सी की वैल्यू फाइंड करनी है। तो सबसे पहले अगर आप देखो ये ए बी क्या है, आई ए बी है हाइपोटेन्यूज, ठीक है, AC क्या है? AC है हमारा परपेंडिकुलर, ठीक है, और ये BC क्या दिख रहा है? BC है हमारा बेस, ठीक है। इतना समझ में आया? BC क्या हो गया हमारा? बेस हो गया। निकालना क्या है? BC निकालना है, मतलब हमें निकालना है हमारा बेस, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। हमने क्या किया? पाइथागोरस थ्योरम लगा दी यहाँ पे। पाइथागोरस थ्योरम यूज करके हम BC की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। फॉर्मूला क्या रहता है पाइथागोरस थ्योरम का? Hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, यही फॉर्मूला रहता है, ठीक है। सबसे पहले हाइपोटेन्यूज क्या है? हाइपोटेन्यूज वाली साइड है ए बी, तो हाइपोटेन्यूज की जगह हम क्या लिख देंगे? ए बी स्क्वायर। उसके बाद परपेंडिकुलर वाली लाइन हमें दिख रही है, परपेंडिकुलर वाली साइड दिख रही है ए सी, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? परपेंडिकुलर की जगह ए सी का स्क्वायर प्लस बेस साइड हमें दिख रही है बी सी, तो बेस क्या लिख देंगे? बी बी सी स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है? वैल्यूज को पुट कर देना है। ए बी हमें कितना दे के रखा हुआ है? 25 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? 25 का स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद ए सी क्या दे के रखा हुआ है? 7 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे? 7 का स्क्वायर। उसके बाद बी सी हमें दे के नहीं रखा हुआ है, उसकी वैल्यू फाइंड करनी है, तो इसे एज इट इज़ रहने देंगे, बी सी का स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें करना क्या है? BC की वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसके लिए क्या करेंगे? ये जो सेवन स्क्वायर को जो कि किस साइड दे के रखा हुआ है, आर एच एस साइड, हम L H S side transfer कर देंगे, ठीक है। मतलब यहाँ पे क्या था? 25 का स्क्वायर था, तो इस तरफ इसे ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के अपोजिट साइड आएगा तो किस फॉर्म में चला जाएगा? नेगेटिव फॉर्म में, मतलब यहाँ पे हो जाएगा माइनस सेवन का स्क्वायर, और यहाँ पर क्या है? यहाँ पर BC का स्क्वायर बचता है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है? इसे सॉल्व कर देना है। जब हम 25 को 25 से मल्टीप्लाई कर देंगे, आंसर क्या आएगा? फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी यहाँ पे चली जाएगी, फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व, ठीक है। यहाँ पे क्रॉस का साइन आएगा, टू फाइव ज़ा टेन, वन कैरी यहाँ पे चली जाएगी, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस वन फाइव। हमारा आंसर क्या बन रहा है? हमारा आंसर बन रहा है सिक्स ट्वेंटी फाइव। क्या आंसर बन रहा है? सिक्स ट्वेंटी फाइव। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? Six twenty five minus seven का स्क्वायर कितना होता है? फोर्टी नाइन। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? फोर्टी नाइन एंड यहाँ पे क्या आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा बी सी का स्क्वायर। ठीक है, इतना समझ में आया। अब जैसे ही हम सिक्स ट्वेंटी फाइव में से फोर्टी नाइन माइनस करेंगे तो आंसर क्या आएगा? यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा? यहाँ पे आ जाएगा सेवन और यहाँ पे बच जाता है फाइव। आंसर क्या आ रहा है? आंसर हमारा आ रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स। क्या आंसर आ रहा है? आंसर हमारा आ रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे, इसके बाद यहाँ पर लिख देंगे हम, हमारा आंसर आ रहा है फाइव सेवेंटी सिक्स और इक्वल टू के इस तरफ क्या है? बी सी का स्क्वायर। ठीक है, वैल्यू किसकी निकालनी है? वैल्यू निकालनी है साइड बी सी की। तो हम क्या करेंगे, इस स्क्वायर को हटा देंगे। जब हम स्क्वायर हटाते हैं तो अपोजिट साइड क्या लग जाता है? अपोजिट साइड रूट लग जाता है। तो 576 कहाँ पे आ जाएगा? रूट में आ जाएगा। एंड यहाँ पे क्या बचता है? यहाँ पे बी सी बचता है। ठीक है, इतना समझ में आया। अब आप चाहो तो डायरेक्ट भी कर सकते हो। ठीक है, डायरेक्ट अगर आपको टेबल्स आती हैं तो डायरेक्ट आप कर सकते हो, इसका स्क्वायर निकाल सकते हो, 576 का स्क्वायर निकाल सकते हो। लेकिन अगर आपको नहीं आता है तो क्या करना है आपको, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज़ करना है। 576 का निकाल देना है प्राइम फैक्टराइजेशन। ठीक है, टू की टेबल से होगा, टू टू ज़ा फोर, वन कैरी गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन वन कैरी यहाँ पे गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन टू की टेबल से हो जाएगा टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट, टू फोर ज़ा एट, अगेन टू की टेबल से हो रहा है टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर, अगेन टू की टेबल से हो जाएगा टू थ्री ज़ा सिक्स, वन कैरी गया, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, अगेन टू की टेबल से हो जाएगा टू वन ज़ा टू, वन कैरी गया, टू एट ज़ा सिक्सटीन, अगेन टू की टेबल से हो जाएगा टू नाइन ज़ा एटीन, अब थ्री की टेबल से होगा थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड then three one ज़ा थ्री। तो मतलब ये हमने क्या किए, फाइव सेवेंटी सिक्स के फैक्टर्स निकाल लिए। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, फैक्टर्स लिख देंगे किसके, फाइव सेवेंटी सिक्स के। क्या आए हैं, टू कितने टाइम्स दिख रहा है, one two three four five six, six times हमें टू दिख रहा है एंड थ्री सिर्फ टू टाइम्स है। यहाँ पर लिख देंगे हम two multiply by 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 two. ठीक है, सिक्स टाइम्स हमने टू लिख दिया, साथ में थ्री मल्टीप्लाई बाय थ्री। ठीक है, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर बी सी है। ठीक है, इतना समझ में आया। उसके बाद हम क्या करते हैं, उसके बाद हम पेयर्स बनाते हैं।
एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया, एक पेयर ये बन गया और एक पेयर ये बन गया है, ठीक है। इतना आया समझ में? तो अब हमें क्या करना है, हर पेयर में से एक फैक्टर को बाहर निकालेंगे। इस पेयर में से एक टू बाहर निकला, इस पेयर में से एक टू बाहर निकला, इस पेयर में से एक टू बाहर निकला और इस पेयर में से एक थ्री बाहर निकला एंड यहाँ पे क्या है, बी सी है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट एंड एट थ्री ज़ा कितना हो जाता है, ट्वेंटी फोर हो जाता है। तो यहाँ पर आंसर क्या आ रहा है हमारा, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। मतलब बी सी की वैल्यू क्या आ रही है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर। मतलब बेस कितना निकल रहा है, ट्वेंटी फोर सेंटीमीटर निकल रहा है, ठीक है। इतना आया समझ में? जल्दी से बताइए, इतना आया है क्या समझ में? आया है तो जल्दी से कर लीजिए नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? Video अच्छी लग रही है तो करना क्या है, लाइक करना है, कमेंट करना है एंड वीडियो को शेयर कर देना है, ठीक है। अब क्वेश्चन थ्री देख लेते हैं ज़रा। क्वेश्चन थ्री हमसे क्या बोल रहा है, a 15 metre long ladder reached a window 12 metre high from the ground on placing it against a wall at a distance a, ठीक है। Find the distance of the foot of the ladder from the wall. सबसे पहले तो क्या बोल रहा है कि 15 मीटर लॉन्ग लैडर हमें दिख रही है, लैडर आपको दिख रही है यहाँ पे बनी हुई है, वो कितनी, उसकी लेंथ कितनी है, 15 मीटर है, ठीक है। ये हमसे बोला जा रहा है। कहाँ पे रखी गई है, यहाँ पर एक विंडो बनी हुई है, यहाँ पे लैडर को रखा हुआ है, यहाँ पर क्या बनी हुई है, विंडो बनी हुई है, ठीक है। इतना समझ में आया। Reached a window 12 meter high from the ground on placing it against a wall at a distance A. अब क्या बोल रहा है, क्या बोल रहा है, ये जो विंडो है ना कितनी हाई है, 12 मीटर हाई है, ग्राउंड से 12 मीटर की हाइट पे बनी हुई है ये विंडो, इसलिए यहाँ पे क्या दे के रखा हुआ है, 12 मीटर दे के रखा हुआ है, ठीक है। समझ में आया, समझ में आया। अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि ये जो ग्राउंड लेवल है और यहाँ जो लैडर स्टार्ट हो रही है यहाँ से, इन दोनों का डिस्टेंस कितना है, इन दोनों का डिस्टेंस है ए। कितना डिस्टेंस है, ए। मतलब ये जो लाइन आपको दिख रही है ना, इसका डिस्टेंस कितना देके रखा हुआ है, ए देकर रखा हुआ है। हमें क्या फाइंड करने के लिए बोल रहे हैं, find the distance of the foot of the ladder. ये जो लैडर का फुट है, मतलब यहाँ पे फ्रॉम the wall, और वॉल कहाँ पे है, यहाँ पे है, ठीक है। तो इन दोनों का हमें फाइंड क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड करना है। बेसिकली हमें फाइंड क्या करना है, ए फाइंड करना है, ठीक है। इतना समझ में आया?
जल्दी से बताइए, इतना समझ में आया? क्वेश्चन क्या पूछ रहा है आपको समझ में आया है क्या? कमेंट सेक्शन में बताइए जल्दी से। समझ में आया? तो ये डायग्राम आपको कैसे दिख रहा है? ये हमें दिख रहा है राइट ट्रायंगल बनते हुए। कहाँ पे बनेगा? यहाँ पे बन जाएगा। समझ में आया ये? ठीक है। अब अगर आप ध्यान से देखो, आपको ये भी दिखेगा कि ये क्या दिख रहा है हमें, ये हमें कुछ हाइपोटेन्यूज दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि राइट एंगल तो यहाँ पे बन रहा है, तो राइट एंगल की अपोजिट साइड क्या रहता है, हाइपोटेन्यूज रहता है, ठीक है। और ये हमें क्या दिख रहा है, ये जो 12 मीटर दे के रखा हुआ है, ये परपेंडिकुलर बनते हुए दिख रहा है, ये क्या बन रहा है, परपेंडिकुलर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब ये जो है ए जो दे के रखा है, ये क्या हो गया, ये हमारा बेस हो गया। जो ए देकर रखा हुआ है वो हमारा क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें करना क्या है, हमें ए फाइंड करना है। राइट एंगल दिख रहा है, हाइपोटेन्यूज दे के रखा हुआ है, परपेंडिकुलर दे के रखा हुआ है, तो फॉर्मूला क्या यूज होगा, कौन सी थ्योरम यूज होगी, by using Pythagoras theorem, by using Pythagoras theorem, ठीक है। फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला लिख देंगे सबसे पहले, hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। हाइपोटेन्यूज कितनी दे के रखी हुई है, 15 देकर रखी हुई है, हम यहाँ पे डायरेक्ट लिख देंगे 15 का स्क्वायर। परपेंडिकुलर क्या दे के रखी हुई है, परपेंडिकुलर 12 मीटर दे के रखा हुआ है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 12 का स्क्वायर। और बेस हमें ए देकर रखा हुआ है, बेस हमें नहीं पता है, तो यहाँ पर क्या लिख देंगे, ए का स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। ए की वैल्यू निकालनी है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, ये जो 12 का स्क्वायर है उसे हम अपोजिट साइड ट्रांसफ़र कर देंगे। यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म में था, अपोजिट साइड जाके किस फॉर्म में हो जाएगा, नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, 15 का स्क्वायर माइनस 12 का स्क्वायर is equals to A का स्क्वायर, ठीक है। तो जब हम 15 को 15 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी यहाँ पे जाएगी, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस टू सेवन, यहाँ पे क्रॉस का साइन आएगा, वन फाइव ज़ा फाइव, वन वन ज़ा वन, तो आंसर क्या आ रहा है यहाँ पे, यहाँ पे हमारा आंसर आ रहा है 225। क्या आ रहा है आंसर, टू ट्वेंटी फाइव हमारा आंसर आ रहा है, ठीक है। और ट्वेल्व का स्क्वायर करने पे हमारा आंसर आएगा वन फोर्टी फोर, ठीक है। इतना समझ में आया। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पे है ए का स्क्वायर। तो जब हम जब हम टू ट्वेंटी फाइव में से वन फोर्टी फोर सब्ट्रैक्ट करेंगे, आंसर क्या आएगा, यहाँ पे वन आएगा, ठीक है। और यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे एट आ रहा है, मतलब एट्टी वन हमारा आंसर आ रहा है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, एट्टी वन लिख देंगे। एंड यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ए का स्क्वायर है, ठीक है। अब हमें फाइंड क्या करना है, अब हमें ए फाइंड करना है। ए के साथ लगा हुआ है स्क्वायर, तो स्क्वायर को हटाना पड़ेगा। तो जैसे ही स्क्वायर को हटाएंगे, अपोजिट साइड क्या लग जाएगा, अपोजिट साइड रूट लग जाएगा। क्या लग जाएगा, अपोजिट साइड रूट लग जाएगा। और यहाँ पे क्या बचेगा, ए, ठीक है। इतना आया समझ में। उसके बाद क्या करना रहेगा, डायरेक्ट आता है आपको, डायरेक्ट कर सकते हो। जैसे कि हमें पता है नाइन को नाइन से मल्टीप्लाई करने पर एटी वन आएगा, लेकिन अगर डायरेक्ट नहीं समझ में आ रहा है तो आप क्या कर सकते हो, प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड का यूज़, ठीक है। एट्टी वन यहाँ पे लिखेंगे, थ्री की टेबल से हो जाएगा, थ्री टू ज़ा सिक्स, टू कैरी गया, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अगेन थ्री की टेबल से होगा, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अगेन थ्री की टेबल से होगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन। अगेन थ्री की टेबल से हो जाएगा, थ्री वन ज़ा थ्री। तो हमने ये क्या निकाल लिए, हमने ये फैक्टर्स निकाल लिए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे three multiply by three multiply by three multiply by three and equal to के इस तरफ क्या है, ए है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अब हमें पेयर्स बनाने हैं। तो यहाँ पे एक पेयर बन गया, यहाँ पे एक पेयर बन गया। हर पेयर में से हम एक फैक्टर को बाहर निकालते हैं। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर थ्री बाहर आ जाएगा एंड यहाँ पर भी थ्री बाहर आ जाएगा एंड यहाँ पर क्या बच रहा है, ए बच रहा है। जब हम थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे, यहाँ पर क्या आ जाएगा, नाइन आ जाएगा, मतलब नाइन सेंटीमीटर ए निकला है। बेस हमारा क्या निकला है, नाइन सेंटीमीटर निकला है। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे लिख देते हैं। इसका मतलब है the distance of the foot of the ladder from the wall is nine centimetre. The distance, the distance of the foot of the foot of the ladder, ये मैं रब कर देती हूँ, of the ladder from the wall is 9 centimeter. ठीक है, इतना आया समझ में, बस ऐसे ही करना था इस क्वेश्चन को सॉल्व। तो आप जल्दी से कर लीजिए इसे नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए अब इस क्वेश्चन को नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन फोर। क्वेश्चन फोर हमसे क्या बोल रहा है? Which of the following can be the sides of a triangle. मतलब ये क्या दे के रखी हुई है, हमें साइड्स दे के रखी हुई हैं। ठीक है, हमसे क्या बोल रहा है, इनमें से कौन सी साइड्स हैं जो कि राइट ट्राइंगल फॉर्म करती हैं। ठीक है, उसके बाद ये बोल रहा है in the case of right angle triangle identify the right angles. ठीक है, हमें क्या आइडेंटिफाई करना है, राइट एंगल्स भी आइडेंटिफाई करने हैं। सबसे पहले जो साइड्स हमें दे के रखी हुई हैं वो क्या है, 2.5 सेंटीमीटर, 6.5 सेंटीमीटर एंड 6 सेंटीमीटर। ठीक है, इतना समझ में आया। अब बात किसकी हो रही है, जब बात हो रही है किसकी, राइट ट्राइंगल की, तो हमें क्या पता है, राइट एंगल की बात हो रही है तो हमें पता है सबसे लॉन्गेस्ट साइड क्या रहती है, हाइपोटेन्यूज रहती है। और सबसे ज़्यादा साइड क्या दे के रखी हुई है, 6.5 सेंटीमीटर दे के रखी हुई है। तो यहाँ पे हाइपोटेन्यूज क्या हो जाएगी, 6.5 सेंटीमीटर हो जाएगी, क्योंकि जब सबसे लॉन्गेस्ट साइड हाइपोटेन्यूज रहती है एंड यहाँ पे सबसे ज़्यादा लेंथ 6.5 सेंटीमीटर की दे के रखी हुई है, तो मतलब हाइपोटेन्यूज ही 6.5 सेंटीमीटर का होगा। एंड बाकी जो अदर साइड्स है 2.5 सेंटीमीटर और 6 सेंटीमीटर, वो बाकी की दो साइड्स हो जाएंगी। ठीक है, इतना समझ में आया। अब बात अगर राइट एंगल ट्राइंगल की हो रही है तो हमें क्या पता है हम कौन सा थ्योरम यूज़ करने वाले हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करने वाले हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। कौन सी थ्योरम यूज कर रहे हैं हम, पाइथागोरस थ्योरम यूज कर रहे हैं। फॉर्मूला क्या रहता है, hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square. हमें क्या पता है, जब हम हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर कर देते हैं तो जो आंसर आता है वो किसके इक्वल आता है, perpendicular square plus base square. जो अदर टू साइड्स रहती है उनके स्क्वायर को जब हम सम कर देते हैं उसके इक्वल आता है हमारे हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर। ठीक है, हमें इतना पता है। तो अब हम क्या करेंगे, हम इन वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। क्या करेंगे, इन वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। अगर आंसर इक्वल आता है, अगर आंसर इक्वल आता है इसका मतलब क्या है, ये जो साइड्स दे के रखी हुई हैं इससे हम राइट Triangle बना सकते हैं। और अगर आंसर इक्वल नहीं आता है तो इसका मतलब क्या है, इन साइड से हम राइट Triangle बना नहीं सकते हैं। ठीक है, इतना समझ में आया। ये जानने के लिए करना क्या होगा, सबसे पहले तो हमें वैल्यूज़ पुट करनी रहेगी। हाइपोटेन्यूज हमने मानी है 6.5 सेंटीमीटर, तो यहाँ पर 6.5 का स्क्वायर कर देंगे। परपेंडिकुलर हम मान लेते हैं 2.5 सेंटीमीटर, 2.5 हम यहाँ पे लिख देंगे, उसका स्क्वायर कर देंगे। बेस हम मान लेते हैं 6 सेंटीमीटर, तो यहाँ पे 6 वैल्यू पुट करके उसका भी स्क्वायर कर देंगे। ठीक है, इतना आया समझ में। 6.5 का स्क्वायर कैसे निकलेगा, जब हम 6.5 को 6.5 से मल्टीप्लाई कर देंगे। ठीक है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी यहाँ पे चला जाएगा, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी प्लस टू थर्टी टू, यहाँ पे क्रॉस का साइन आएगा, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, यहाँ पे जीरो आएगा, थ्री कैरी यहाँ पे चली जाएगी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स प्लस थ्री कितना हो जाता है, thirty six plus three thirty nine, तो यहाँ पर नाइन आ जाएगा, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, प्लस कर देंगे, यहाँ पे फाइव आएगा, यहाँ पे टू आएगा, यहाँ पे थ्री प्लस नाइन ट्वेल्व हो जाता है, वन कैरी यहाँ पे चली जाएगी, three plus four three sorry one plus three कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। तो जैसे कि आपको पता है यहाँ पे एक डिजिट के पहले पॉइंट है, यहाँ पे एक डिजिट के पहले पॉइंट है, तो आंसर में हम क्या करेंगे, वन प्लस वन टू, तो दो डिजिट के पहले यहाँ पे लग जाएगा पॉइंट। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा, हमारा आंसर आ जाएगा फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव। क्या आ जाएगा आंसर, फोर्टी टू पॉइंट टू फाइव आ जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें 2.5 का स्क्वायर करना है, तो अब हम क्या करेंगे, 2.5 का स्क्वायर कर देंगे। जैसे ही हमने 2.5 का स्क्वायर करा, मतलब 2.5 को 2.5 से ही हमें कर देना है मल्टीप्लाई। ठीक है, फाइव फाइव ज़ा कितना रहता है, 25 रहता है, टू कैरी यहाँ पे चली जाएगी, फाइव टू ज़ा टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व होता है, यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे क्रॉस का साइन आएगा, टू फाइव ज़ा टेन, जीरो यहाँ पे गया, वन कैरी यहाँ पे आई, टू टू ज़ा फोर, फोर प्लस वन कितना हो जाएगा, फाइव। ठीक है, इतना समझ में आया। तो यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है, फाइव टू सिक्स। ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमें क्या लगाना है, डेसिमल लगाना है। हमें दिख रहा है एक डिजिट के पहले डेसिमल है, एक डिजिट के पहले डेसिमल है, मतलब टोटल आंसर में दो डिजिट के पहले हमें डेसिमल लगाना पड़ेगा। आंसर क्या बनेगा हमारा, सिक्स पॉइंट टू फाइव। क्या आंसर बना यहाँ पे, सिक्स पॉइंट टू फाइव। ठीक है, इतना समझ में आया। बीच में हमने लगा दिया प्लस का साइन। अब सिक्स का स्क्वायर मतलब यहाँ पे क्या आएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा। तो जब हम तो जब हम 36 में 36 में क्या करेंगे, 6.25 को प्लस कर देंगे। जब हम 36 में 6.25 को क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, क्योंकि बीच में लगा हुआ है एडिशन का साइन, तो आंसर क्या आ रहा है, यहाँ पर 5, यहाँ पर 2, 6 प्लस 6 12 होता है, 1 कैरी यहाँ पर गई, 1 प्लस 3 4, आंसर हमारा आ रहा है 42.25। और यहाँ पर भी क्या था, 42.25। क्या आ गया यहाँ पे, L H S equals to R H S आ गया है। दोनों ही तरफ हमें दिख रहा है मतलब इक्वल आंसर आए हैं। इसका मतलब क्या है, इस साइड से हम क्या बना सकते हैं, राइट एंगल Triangle बना सकते हैं। ठीक है, समझ में आया? समझ में आया? इसका मतलब क्या है, इन साइड से हम क्या बना सकते हैं, राइट एंगल Triangle बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे yes we can form a right angle triangle with sides. कौन कौन सी साइड्स देके रखी हैं, with sides 2.5 centimetre, 6.5 centimetre and 6 centimetre. ठीक है, समझ में आया? रीजन लिखना हो तो रीजन भी लिख सकते हैं, because hypotenuse is equal to square of hypotenuse is equal to the square of other two sides. ठीक है, बाकी हमसे पूछा सिर्फ इतना गया था राइट एंगल Triangle बना सकते हैं क्या, तो हमने सॉल्व करके बता दिया है, हम बना सकते हैं। ठीक है, रीज़न पूछा जाए तो आप रीज़न भी लिख सकते हो, क्योंकि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है वो अदर टू साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आया है, इसलिए हम यहाँ पे राइट एंगल Triangle बिल्कुल फॉर्म कर सकते हैं। अगर यहाँ पे अलग दो दो अलग आंसर आए होते तो मतलब हम यहाँ पे राइट एंगल फॉर्म नहीं कर सकते थे। आया समझ में? आया है तो जल्दी से कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या दे के रखा हुआ है। नेक्स्ट हमें साइड दे के रखी हुई है 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर एंड 5 सेंटीमीटर। ठीक है, समझ में आया?
एक ट्रायंगल बना देते हैं, राइट एंगल की बात हो रही है, ठीक है, समझ में आया। अब यहाँ पे हमें सबसे लॉन्गेस्ट साइड कौन सी दिख रही है, फाइव सेंटीमीटर, और हमें पता है हाइपोटेन्यूज क्या रहती है, सबसे लॉन्गेस्ट साइड, तो हम हाइपोटेन्यूज को क्या मानेंगे, फाइव सेंटीमीटर यहाँ पे मान लेंगे, और अदर टू साइड्स को हम क्या मान लेते हैं, टू सेंटीमीटर, ठीक है, समझ में आया। अब फॉर्मूला कौन सा लगाना होगा, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, क्योंकि राइट एंगल की बात चल रही है तो पाइथागोरस थ्योरम ही लगेगी, ठीक है, इतना समझ में आया। अब फॉर्मूला क्या रहता है, फॉर्मूला रहता है hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है। हाइपोटेन्यूज हमने क्या मानी है, हाइपोटेन्यूज हमने मानी है फाइव, तो फाइव का स्क्वायर हो जाएगा। परपेंडिकुलर दोनों ही साइड टू है तो यहाँ पर भी टू आएगा, यहाँ पर भी टू आएगा, ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, स्क्वायर कर लेना है। फाइव का स्क्वायर मतलब यहाँ पे क्या आने वाला है, ट्वेंटी फाइव, टू का स्क्वायर मतलब यहाँ पे फोर आएगा, एंड टू का स्क्वायर यहाँ पे भी, यहाँ पे भी आ जाएगा फोर। तो जब हम सम करेंगे यहाँ पर तो क्या है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा, ठीक है, या डायरेक्ट आप ट्वेंटी फाइव लिख दो अभी। लेकिन जब हम फोर प्लस फोर करेंगे तो यहाँ पर एट आ रहा है, मतलब नॉट इक्वल आ रहा है। क्या आ रहा है, नॉट इक्वल आ रहा है। इसका मतलब क्या है, इन साइड से हम राइट ट्रायंगल फॉर्म नहीं कर सकते हैं। क्यों है ऐसा, क्योंकि यहाँ पे आंसर्स इक्वल नहीं आ रहे हैं। और हमने क्या पढ़ा था कि जब हम हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर करते हैं, अगर बात राइट एंगल ट्रायंगल की करी जाए तो जब हम हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर करते हैं तो आंसर किसके इक्वल आता है, अदर टू साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आता है, ठीक है, इतना समझ में आया आपको। तो यहाँ पे जैसे कि हमारा आंसर इक्वल नहीं आया है, इसका मतलब क्या है, इन साइड से हम राइट एंगल ट्रायंगल नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, no we can not make right angled triangle with sides with sides, कौन कौन सी साइड्स दे के रखी हुई थी? 2 centimetre, 2 centimetre and 5 centimetre. ठीक है, अगर रीजन लिखना हो तो रीजन भी लिख सकते हैं, because the square of hypotenuse is not equal to the square of other two sides. ठीक है, समझ में आया, क्योंकि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है वो अदर दो साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल नहीं आया है। ठीक है, समझ में आया। रीजन लिखना हो तो रीजन लिख सकते हैं, यहाँ पे रीजन नहीं पूछा हमसे, सिर्फ जो पूछा हमने वो लिख दिया है। ठीक है, तो जल्दी से कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन। अब नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हमें साइड्स दे के रखी हुई है 1.5 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर एंड 2.5 सेंटीमीटर। ठीक है, समझ में आया। तो अब हमें क्या करना रहेगा, अब हमें राइट एंगल ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो राइट एंगल बनाना रहेगा। ठीक है, उसमें हम सबसे पहले देखेंगे सबसे लॉन्गेस्ट साइड क्या दिख रही है, 2.5 सेंटीमीटर। और हमें पता है राइट एंगल ट्रायंगल की बात करी जाए तो हाइपोटेन्यूज ही सबसे लॉन्गेस्ट साइड होती है, तो हम हाइपोटेन्यूज को क्या मान लेंगे, 2.5 सेंटीमीटर, और बाकी जो दो साइड्स हैं उसको हम परपेंडिकुलर एंड बेस मान लेंगे, अदर टू साइड्स मान लेंगे। ठीक है, समझ में आया। यूज़ क्या करना रहेगा, पाइथागोरस थ्योरम यूज करना रहेगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे by using, by using Pythagoras theorem. हम क्या कर रहे हैं, पाइथागोरस थ्योरम का यूज कर रहे हैं। ठीक है, फॉर्मूला क्या रहता है, फॉर्मूला रहता है h square is equals to perpendicular square plus base square. ठीक है, इतना समझ में आया। हाइपोटेन्यूज हमने क्या माना है, हाइपोटेन्यूज हमने माना है सबसे लॉन्गेस्ट साइड क्या है 2.5, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 2.5 का स्क्वायर। परपेंडिकुलर क्या माना है, परपेंडिकुलर हमने 1.5 माना है तो हम 1.5 स्क्वायर लिख देंगे। बेस हमने क्या माना है, बेस हमने मान लिया है 2, 2 का स्क्वायर लिख देंगे। ठीक है, मेन हमें हाइपोटेन्यूज जानना रहता है, बाकी तो हम शफल कर सकते हैं साइड्स को। ठीक है, समझ में आया। अब हमें क्या करना है, अब हमें सॉल्व कर देना है। 2.5 का स्क्वायर कर देंगे। 2.5 का स्क्वायर मतलब 2.5 को हम 2.5 से कर रहे हैं मल्टीप्लाई। 5 फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव हो जाता है, 2 कैरी यहाँ पर चली गई, 5 टू ज़ा टेन, टेन प्लस टू कितना हो जाएगा, 12 हो जाएगा। यहाँ पे लग जाएगा क्रॉस का साइन, टू फाइव ज़ा टेन होता है, 0 यहाँ पे, 1 कैरी यहाँ पे, टू टू ज़ा फोर होता है, फोर प्लस वन यहाँ पे फाइव हो जाएगा। तो यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है? सिक्स ट्वेंटी फाइव। उसके बाद हम क्या देखते हैं, यहाँ पे एक डिजिट के पहले डेसिमल है, यहाँ पे एक डिजिट के पहले डेसिमल है, मतलब टोटल दो डिजिट के पहले हमें डेसिमल लगाना होगा आंसर में। तो यहाँ पे आंसर क्या आ रहा है? सिक्स पॉइंट टू फाइव। क्या आया आंसर? सिक्स पॉइंट टू फाइव हमारा आंसर आया है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब हमें क्या करना है, वन पॉइंट फाइव का भी स्क्वायर निकालना है। तो यहाँ पर हम लगा निकाल लेंगे one point five multiply by one point five. क्या आएगा आंसर? फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, टू कैरी यहाँ पे चली जाएगी, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस टू यहाँ पे सेवन हो जाएगा। यहाँ पे क्रॉस का साइन आएगा, वन फाइव ज़ा फाइव, वन वन ज़ा वन, तो आंसर क्या बन रहा है, यहाँ पे फाइव बन रहा है, seven plus five twelve, one carry यहाँ पर गई, one plus one two, two two five हमारा आंसर आ रहा है। उसके बाद अब हमें डेसिमल लगाना है। हमें दिख रहा है एक डिजिट के पहले डेसिमल है, यहाँ पे भी एक डिजिट के पहले डेसिमल है, मतलब टोटल दो डिजिट के पहले हमें डेसिमल लगाना होगा आंसर में, तो हमने लगा दिया है, ठीक है। लास्ट से काउंट करते हैं, एक दो, दो डिजिट के पहले हम लगा देंगे डेसिमल, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा है, टू पॉइंट टू फाइव हमारा आंसर आ रहा है। बीच में लगा देंगे हम प्लस का साइन। अब यहाँ पे क्या है, टू का स्क्वायर, टू टू का क्या हो जाता है, फोर हो जाता है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हम क्या कर देंगे, सम कर देंगे। यहाँ पे क्या है, सिक्स पॉइंट टू फाइव है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जब हम फोर में टू पॉइंट टू फाइव को सम कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, यहाँ पे फाइव, यहाँ पे टू, यहाँ पे point four plus two six, six point two five हमारा आंसर आ रहा है। मतलब L H S equals to R H S आ गया। दोनों ही साइड्स क्या आ गई, इक्वल आ गई। इसका मतलब क्या है, इन साइड से हम राइट ट्रायंगल बिल्कुल बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देंगे yes we can make right angled triangle with sides with sides 1.5 centimeter, 2 centimeter and 2.5 centimetre. ठीक है, इसका मतलब क्या है, इन साइड्स को लेकर हम हमारा राइट एंगल ट्रायंगल बिल्कुल फॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, अगर रीज़न लिखना हो तो आप रीज़न भी लिख सकते हैं, क्योंकि हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर जो है वो किसके इक्वल आया है, अदर टू साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आया है। ठीक है, तो हमने ये पढ़ा था, अगर ऐसा कुछ होता है, अगर हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर अदर टू साइड्स के स्क्वायर के सम के इक्वल आए तो इसका मतलब क्या है, हमारा राइट ट्राइंगल बिल्कुल फॉर्म हो सकता है। ठीक है, आया समझ में? आया है तो जल्दी से कर लीजिए आप इसे भी नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन, समझ में आ रहा है? आ रहा है तो करना क्या है आपको, लाइक करना है वीडियो को, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है। ठीक है, अब क्वेश्चन फाइव देख लेते हैं। क्वेश्चन फाइव हमसे क्या बोल रहा है, a tree is broken at a height of five metre from the ground. ठीक है, क्या बोल रहे हैं, एक ट्री है, ठीक है, यहाँ पर हम बना लेते हैं ट्री, ये एक ट्री है। ठीक है, क्या बोल रहा है, a tree is broken at a height of five metre from the ground. मतलब यहाँ पर समझो कि फाइव मीटर आ रहा है, क्या समझ रहे हैं, यहाँ पर क्या आ रहा है, फाइव मीटर आ रहा है। तो ट्री क्या हुआ, ब्रोकन हो गया, गिर गया, ठीक है, टूट गया, वो भी कितनी हाइट से, फाइव मीटर की हाइट से टूट गया। ठीक है, and its top touches the ground, और जो उसका टॉप है ना, ये जो टॉप पोर्शन है वो ग्राउंड को टच कर रहा है। मतलब अब कुछ ऐसा डायग्राम बन जाएगा, अब कुछ ऐसा डायग्राम बन जाएगा, उसका टॉप जो है ग्राउंड को टच कर रहा है, मतलब कुछ ऐसा डायग्राम बन जाएगा। ठीक है, ये ग्राउंड को टच कर रहा है, ट्री गिर गया, पहले खड़ा हुआ था फिर गिर गया। ठीक है, उसका जो टॉप है वो ग्राउंड को टच कर रहा है at a distance of twelve metre from the base of the tree. ठीक है, कितने डिस्टेंस में टच कर रहा है, at a distance of twelve metre from the base of the tree. जो उसका बेस है, ट्री का जो बेस है, और यहाँ जो, यहाँ पर जो टच कर रहा है उसकी दूरी कितनी बता रहे हैं, ट्वेल्व मीटर बता रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, ट्वेल्व मीटर लिख देंगे। ठीक है, मतलब बेस बेसिकली कितना है, ट्वेल्व मीटर है। ठीक है, और हाइट कितनी दे के रखी हुई है, फाइव मीटर। हमें क्या करना है, find the original height of the tree. क्या करना है, हमें ओरिजिनल हाइट पता करनी है ट्री की। ठीक है, इतना समझ में आया आपको? अगर हम इसे राइट ट्रायंगल के फॉर्म में बनाएं तो हमें क्या दे के रखी हुई है, हाइट दे के रखी हुई है। हाइट कितनी दे के रखी हुई है, फाइव मीटर। उसके बाद हमें क्या बताया गया था, and its top touches the ground at a distance of 12 metre from the base of the tree, ठीक है। उसका जो टॉप है वो ग्राउंड को टच कर रहा है, ठीक है, और बेस ऑफ द ट्री से उसका डिस्टेंस कितना है, 12 मीटर। मतलब बेस क्या दे के रखा हुआ है हमें, बेस हमें दे के रखा हुआ है 12 मीटर, ठीक है। और यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, ये हाइपोटेन्यूज हो जाएगी, ये क्या हो जाएगी, हाइपोटेन्यूज हो जाएगी। मतलब बेसिकली यहाँ पर जो आधा टूट के ट्री गिरा है ना, उसको हम क्या मान लेंगे, हाइपोटेन्यूज मान लेंगे, ठीक है। ये मैंने पिक्चराइज करके बताया एंड then फिर उसको राइट ट्रायंगल के थ्रू मैंने आपको शो करके बताया है। अब क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, find the original height of the tree. Original height पता करनी है, मतलब ये तो हमें दे के रखी है, इसका भी अगर हम जोड़ दें तो पूरी हाइट पता कर लेंगे, हम पूरी हाइट ट्री की पता कर लेंगे। इतना दे के रखा है, इतना और पता करना है, मतलब बेसिकली हमें हाइपोटेन्यूज पता करना है। जैसे ही हाइपोटेन्यूज पता कर लिया तो हम क्या करेंगे, टोटल कर देंगे ये जो हाइपोटेन्यूज है और ये जो हाइट देकर रखी हुई है, ठीक है, टोटल कर देंगे तो ये पूरा पोर्शन जो है ट्री का ये हमारे पास आ जाएगा, हमें ट्री की ओरिजिनल हाइट पता चल जाएगी, ठीक है। तो बेसिकली हमें पता क्या करना है, हाइपोटेन्यूज, और फिर उसके बाद क्या पता करना है, उसके बाद हमें original height of the tree पता करनी है, ठीक है। ये तो हाइपोटेन्यूज हो गई, ये क्या हो गया, बेस हो गया, ठीक है। और ये क्या देके रखा हुआ है, हाइट मतलब परपेंडिकुलर, ठीक है। इतना समझ में आया आपको, ये समझ में आया आपको, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, सॉल्व कर देंगे इस क्वेश्चन को। समझ में आया आपको? हमें क्या यूज करना होगा, राइट एंगल की बात जहाँ पे हो रही है हमें यूज करना है वहां पे क्या, पाइथागोरस थ्योरम यूज करनी है, ठीक है। समझ में आया? तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे लिख देंगे by using Pythagoras theorem. Formula क्या है पाइथागोरस थ्योरम का, हमें पता है फॉर्मूला है एच स्क्वायर मतलब hypotenuse square is equals to base square plus, sorry, is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है, इतना हमें पता है। फिर उसके बाद हमें क्या दिख रहा है, हाइपोटेन्यूज तो हमें नहीं पती, पता है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे एच स्क्वायर।
परपेंडिकुलर क्या दे के रखा है, परपेंडिकुलर हमें दे के रखा हुआ है फाइव, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, फाइव का स्क्वायर प्लस बेस हमें क्या दे के रखा हुआ है ट्वेल्व मीटर, तो हम क्या लिख देंगे ट्वेल्व का स्क्वायर। ठीक है, इतना समझ में आया? जल्दी से बताइए, इतना आया क्या समझ में? अब आगे करते हैं सॉल्व। ठीक है, अब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है। यहाँ पे क्या है, हाइपोटेन्यूज का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर कितना होता है ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का स्क्वायर होता है वन फोर्टी फोर। ठीक है, तो जैसे ही आप इसे सम कर देंगे आपको यहाँ पे आंसर क्या मिलेगा, वन सिक्सटी नाइन मिलेगा। ठीक है, अब फाइंड क्या करना है, हाइपोटेन्यूज फाइंड करनी है पहले तो। तो हाइपोटेन्यूज फाइंड करने के लिए यहाँ से हटाना पड़ेगा स्क्वायर। स्क्वायर हटाएंगे तो अपोजिट साइड में क्या लग जाएगा, अपोजिट साइड में लग जाएगा रूट। क्या लग जाएगा अपोजिट साइड में, रूट लग जाएगा। मतलब यहाँ पे क्या आने वाला है, वन सिक्सटी नाइन आने वाला है। ठीक है, यहाँ पर क्या आएगा, वन सिक्सटी नाइन आएगा। अब हमें क्या पता है, हमें ये पता है जब हम प्राइम फैक्टराइजेशन निकालेंगे ना वन सिक्सटी नाइन का, आपको क्या मिलेगा, थर्टीन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन। मतलब वन सिक्सटी नाइन जो है वो थर्टीन की टेबल में ही आता है, सिर्फ थर्टीन थर्टीन ज़ा हो जाता है वन सिक्सटी नाइन, क्योंकि वन सिक्सटी नाइन क्या है, प्राइम नंबर है। ठीक है, समझ में आया? तो हमने फैक्टर्स लिख दिए डायरेक्ट थर्टीन मल्टीप्लाई बाय थर्टीन। अब हमें क्या करना रहता है, अब हमें पेयर बनाने रहते हैं। ये एक पेयर बन गया और इस पेयर में से सिर्फ एक फैक्टर ही बाहर निकालेंगे, मतलब सॉरी यहाँ पे हमने यहाँ से हम स्क्वायर हटा देंगे क्योंकि यहाँ पर हमने ऑलरेडी रूट लगा दिया है। ठीक है, तो एक फैक्टर बाहर निकालेंगे तो यहाँ पर क्या आएगा, थर्टीन आ जाएगा। मतलब हाइपोटेन्यूज क्या आ गई, हाइपोटेन्यूज हमारी आ गई है थर्टीन मीटर, सॉरी मीटर आएगा, यहाँ पे मीटर की बात चल रही है तो मीटर आ जाएगा। ठीक है, क्या आ गया यहाँ पे, थर्टीन मीटर हमारी हाइपोटेन्यूज आ गई। ठीक है, अब फाइंड क्या करना है हमें, ओरिजिनल हाइट फाइंड करनी है। क्या फाइंड करनी है हमें, हमें ओरिजिनल हाइट फाइंड करनी है। अब ओरिजिनल हाइट फाइंड करने के लिए करना क्या होगा, हमें इस फाइव मीटर को और इस थर्टीन मीटर को प्लस कर देना होगा। इस फाइव मीटर को और यहाँ पे जो थर्टीन मीटर आया है इसको प्लस कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा ये ट्री की ओरिजिनल हाइट क्या है। ठीक है, तो हम क्या करने वाले हैं, ओरिजिनल हाइट फाइंड करने वाले हैं। Original height of the tree is क्या हो जाएगा? 5 metre plus 12 metre, 5 metre plus 12 नहीं 13 मीटर, सॉरी हाइपोटेन्यूज क्या आया था? 13 आया था, मतलब हम क्या करेंगे 5 मीटर प्लस 13 मीटर करेंगे, तब जाके हमें हमारे पास क्या आ जाएगी, ओरिजिनल हाइट आ जाएगी, वो भी ट्री की, ठीक है। Original height of the tree is 5 metre plus 13 metre, मतलब क्या है इसका आंसर क्या आएगा, 5 प्लस 13 करेंगे तो आंसर क्या आएगा, 18 मीटर आ जाएगा। क्या आएगा आंसर, 18 मीटर। मतलब original height of the tree हमें क्या मिल गई है, 18 मीटर मिल गई है, ठीक है। इतना समझ में आया आया है तो कर लीजिए इसे नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में जो करना है आप रीड करके देखिए कि करना क्या है हमें, एंड then फिर मैं आपको सॉल्व करवाती हूँ। तो क्या बोल रहे हैं question 6, angles Q and R of a triangle P Q R. Triangle P Q R आपको दिख रहा होगा, उसमें क्या बोल रहे हैं, एंगल Q और जो R है उसका मेजरमेंट क्या है, 25 डिग्री एंड 65 डिग्री। मतलब ये जो एंगल Q है उसका मेजरमेंट क्या है, 25 डिग्री एंड एंगल R जो है उसका मेजरमेंट क्या है, 65 डिग्री, ठीक है। इतना समझ में आया। देन फिर क्या बोल रहे हैं, write which of the following is true. हमसे पूछा जा रहा है, ये तीन ऑप्-, तीन ऑप्शंस हमें दिए गए हैं, इसमें से कौन सा सही है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या दिख रहा है, ट्राइंगल पी क्यू आर है, उसमें एंगल क्यू भी दे के रखा हुआ है, एंगल आर भी दे के रखा हुआ है, लेकिन एंगल पी नहीं दिया हुआ है। तो क्या हम एंगल पी निकाल सकते हैं? तो बिल्कुल निकाल सकते हैं। किस थ्योरम से? एंगल सम प्रॉपर्टी से, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे we know that, we know that sum of all the angles, all the angles of a triangle is 180 degree, ठीक है। इतना समझ में आया। हमें क्या पता है, किसी भी ट्राइंगल के सारे एंगल्स को अगर हम कर दें सम तो उसका मेजरमेंट कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा, ठीक है। तो हमें कौन-कौन से एंगल्स दिख रहे हैं, हमें दिख रहा है angle P plus angle Q plus angle R, तीनों को सम कर देंगे तो कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा, ठीक है। एंगल P हमें निकालना है, हमें दे के नहीं रखा हुआ है, तो एंगल P हम एज इट इज लिख देंगे। एंगल Q हमें क्या दे के रखा हुआ है, 25 डिग्री, तो एंगल Q की जगह हम क्या लिख देंगे, 25 डिग्री लिख देंगे।
एंगल आर हमें दे के रखा हुआ है 65 डिग्री, तो एंगल आर की जगह क्या लिख देंगे हम, 65 डिग्री लिख देंगे, इज इक्वल्स टू 180 डिग्री। ठीक है, इतना समझ में आया। अब हम सॉल्व कर देंगे इसे, angle P as it is रहेगा। जब हम 25 डिग्री प्लस 65 डिग्री करेंगे तो आंसर क्या आने वाला है, आंसर आएगा 90 डिग्री। और यहाँ पर क्या बच रहा है, इज इक्वल टू 180 डिग्री। ठीक है, अब हमें क्या करना है, अब हमें इस 90 डिग्री को अपोजिट साइड ट्रांसफर कर देना है। यहाँ पे पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के उस तरफ जाएगा तो नेगेटिव फॉर्म में हो जाएगा। तो हम कैसे लिखेंगे इसे, angle P is equals to 180 degree minus 90 degree. तो एंगल P क्या आ जाएगा, जब हम 180 डिग्री में से 90 डिग्री माइनस कर देंगे तो हमारा एंगल P आ जाएगा 90 डिग्री। क्या आ जाएगा एंगल P, एंगल P हमारा आ गया है 90 डिग्री। ठीक है, इतना समझ में आया। अब एंगल P 90 डिग्री निकला है, इसका मतलब क्या है, ये राइट एंगल ट्राइंगल होगा, क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल में एक एंगल जो रहता है वो 90 डिग्री का रहता है। और ट्राइंगल पी क्यू आर में भी हम, हमें एंगल P क्या मिल गया है, एंगल P हमें मिल गया है 90 डिग्री। इसका मतलब क्या है, एंगल पी क्यू आर क्या है, राइट एंगल ट्राइंगल। ठीक है, इतना समझ में आया। तो यहाँ पर हम लिख देंगे so triangle P Q R is a right triangle. ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमें क्या पता है, 90 डिग्री वाला जो एंगल रहता है उसकी अपोजिट साइड क्या रह-, रहती है, उसकी अपोजिट साइड रहती है हाइपोटेन्यूज। ठीक है, तो मतलब ये एंगल P है, एंगल P के अपोजिट साइड हमें क्या दिख रहा है, क्यू आर दिख रहा है, तो क्यू आर क्या हो जाएगी, क्यू आर हो जाएगी हाइपोटेन्यूज। ठीक है, और ये जो अदर टू साइड्स है उनको हम क्या मान लेंगे, एक को मान लेंगे परपेंडिकुलर एंड दूसरे को मान लेंगे बेस। ठीक है, तो हम इसे क्या मान लेते हैं, क्यू, क्यू पी को मान लेते हैं परपेंडिकुलर एंड पी आर को हम क्या मानने वाले हैं, पी आर को हम मानने वाले हैं बेस। ठीक है, इतना समझ में आया। अब हमें क्या ऑप्शन यहाँ पे दे के रखे हुए हैं, सबसे पहले तो हमें पता है जब राइट एंगल ट्राइंगल की बात हो रही है तो पाइथागोरस थ्योरम लगेगी, और पाइथागोरस थ्योरम का फॉर्मूला क्या रहता है, सबसे पहले तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम का फॉर्मूला क्या रहता है? Hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है। इतना समझ में आया। अब इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग हाइपोटेन्यूज क्या हो गई? हाइपोटेन्यूज हो गई हमारी क्यू आर, तो हम यहाँ पे लिख देंगे हाइपोटेन्यूज की जगह Q R square is equals to perpendicular क्या हो गया? परपेंडिकुलर हमारा हो गया पी क्यू, जिसको हम क्यू पी भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? P Q square plus base क्या हो गया? बेस हमारा हो गया पी आर, तो हम बेस स्क्वायर की जगह क्या लिख देंगे? पी आर स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। ये हमने क्या किया, हमने ये जो फॉर्मूला है उसमें ये साइड्स पुट कर दिए हैं, ठीक है। तो हमें क्या मिला है? Q R square is equals to P Q square plus P R square, ठीक है। अब यहाँ पे ऑप्शन देख लो, यहाँ पे ऑप्शन क्या दे के रखा हुआ है? P Q square, P Q square मतलब परपेंडिकुलर स्क्वायर, ठीक है, प्लस क्यू आर स्क्वायर, यहाँ पे दे के रखा हुआ है perpendicular square plus Q R square. Q R क्या है? हाइपोटेन्यूज है, मतलब H square is equals to R P square. R P यहाँ पे हमने क्या माना है? बेस है, is equals to base square. क्या ये सही है क्या? Perpendicular square plus hypotenuse square is equals to base square, क्या ये सही होगा? बिल्कुल सही नहीं होगा, क्योंकि ये तो फॉर्मूला है ही नहीं। फॉर्मूला क्या बोलता है? हाइपोटेन्यूज स्क्वायर किसके इक्वल होना चाहिए? Perpendicular square plus base square के इक्वल होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो अलग ही कुछ दिया हुआ है, तो ये तो सही नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसे हम रॉन्ग कर देंगे। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट हमें दे के रखा हुआ P Q square, P Q square मतलब perpendicular square plus R P square, R P क्या है? बेस स्क्वायर है, मतलब यहाँ पे बेस स्क्वायर आ गया, is equals to Q R square. Q R क्या हो गया? हाइपोटेन्यूज हो गया, तो हम एच स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या बन रहा है? Perpendicular square plus base square is equals to H square, ठीक है। यहाँ पर भी फॉर्मूला क्या था? H square is equals to perpendicular square plus base square, दोनों ही सेम है, बस यहाँ पे एच स्क्वायर इस साइड लिखा हुआ था लेफ्ट हैंड साइड, यहाँ पे राइट हैंड साइड लिख दिया, and perpendicular square plus base square वहाँ पे लिखा हुआ था राइट हैंड साइड, यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड लिख दिया। अदरवाइज और कोई चेंजेस नहीं है, फॉर्मूला बिल्कुल सेम है, आप देख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? P square plus R P square is equals to Q R square. तो यहाँ पर भी आप देखोगे P square plus R P square या पी आर स्क्वायर एक ही बात है, is equals to Q R square. मतलब जो हमने सॉल्व किया उसके अकॉर्डिंग ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट होनी चाहिए, ठीक है। इतना आया समझ में। अब नेक्स्ट भी देख लेते हैं। नेक्स्ट हमें क्या दे के रखा हुआ है? R P square, R P square मतलब base square plus Q R square, Q R क्या है? हाइपोटेन्यूज, मतलब एच स्क्वायर हो गया, is equals to P Q square. P Q क्या हो गया? परपेंडिकुलर। क्या ये स्टेटमेंट सही है क्या? बिल्कुल सही नहीं होगी, क्योंकि स्टेटमेंट यही बोलती है कि हाइपोटेन्यूज का square base square, perpendicular square plus base square के इक्वल होना चाहिए है। लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है? परपेंडिकुलर स्क्वायर जो है base square plus hypotenuse square के इक्वल होना चाहिए। क्या ये सही है क्या? मैंने तो ऐसा कुछ नहीं पढ़ाया, तो मतलब ये सही नहीं है। तो सही क्या है? सेकंड वाली स्टेटमेंट हमारी ट्रू है, ये वाली स्टेटमेंट ट्रू है, बाकी दोनों क्या है? फॉल्स है। ठीक है, इतना समझ में आया? मैंने आपको पूरा सॉल्व करके भी बताया कि ये स्टेटमेंट कैसे सही आई है, तो आप जल्दी से कर लीजिए इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? Find the perimeter of the rectangle whose length is 40 centimeter and a diagonal is 41 centimeter. अब बात किसकी हो रही है? रेक्टेंगल की बात हो रही है, जिसकी लेंथ हमें 40 सेंटीमीटर दे के रखी हुई है और डायगोनल क्या दे के रखा हुआ है? 41 सेंटीमीटर। अब बात रेक्टेंगल की कर रहे हैं तो हमें क्या करना पड़ेगा? रेक्टेंगल का डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। ठीक है, यहाँ साइड में कर लेते हैं। <clears throat> ये हमने क्या किया? एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया है। ठीक है, उसके बाद क्या बोला जा रहा है? उसके बाद बोला जा रहा है एक डायगोनल भी है उसका, तो हम एक डायगोनल भी ड्रॉ कर देंगे। ये हमने क्या करी? एक डायगोनल ड्रॉ कर दी है। ठीक है, उसके बाद क्या बोल रहे हैं? उसके बाद बोल रहे हैं कि लेंथ जो है, ठीक है, सबसे पहले हम नाम दे देते हैं, हम नाम दे देते हैं ए बी सी डी। ठीक है, ये हमने क्या माना है? ये माना है हमने कि ये हमारा रेक्टेंगल है। ठीक है, तो लेंथ क्या होगी? लेंथ ए बी हो जाएगी, लेंथ ए बी हो जाएगी, कितनी दे के रखी हुई है? 40 सेंटीमीटर। और डायगोनल कितना दे के रखा हुआ है? 41 सेंटीमीटर। ये डायगोनल बी सी बी डी हो गया, तो ये कितना है? 41 सेंटीमीटर। ठीक है, इतना समझ में आया आपको? और आपको ये पता होगा कि यहाँ पे एंगल ए क्या है? एंगल ए हमारा है 90 डिग्री। एंगल ए क्या है हमारा? 90 डिग्री है। इतना समझ में आया आपको? एंगल ए समझ में आया कितना है? 90 डिग्री। अब एंगल ए 90 डिग्री है, इसका मतलब क्या है? ये बी ए डी ट्रायंगल क्या हो जाएगा? राइट एंगल ट्रायंगल हो जाएगा। आपको दिख रहा है ये ट्रायंगल जो बना हुआ है बी ए डी, ये राइट एंगल ट्रायंगल होगा। अब 90 डिग्री क्या है? एंगल ए है, तो एंगल ए के अपोजिट साइड जो रहेगी वो क्या होगी? हाइपोटेन्यूज होगी। मतलब जो बी डी डायगोनल है उसको हम क्या बोलेंगे? हाइपोटेन्यूज बोलेंगे। क्या बोलेंगे हम?
इस बी डी डायगोनल को हम क्या बोल देंगे, हाइपोटेन्यूज बोल देंगे, ठीक है। इतना समझ में आया? ये हाइपोटेन्यूज भी है और डायगोनल भी है, ठीक है। और ए बी जो है वो लेंथ भी है, लेंथ तो देके रखा हुआ है 40 सेंटीमीटर, और इसको हम क्या मान लेंगे, इसको हम परपेंडिकुलर मान लेंगे, ठीक है। और ये जो ए डी देके रखी हुई है, इसको अगर हम देखें ए डी क्या है, ब्रेथ भी बोल सकते हैं हम इसे, और इसे हम बेस भी बोल सकते हैं। क्या बोल देंगे हम इसे, बेस बोल देंगे। और इसकी वैल्यू अभी हमें पता नहीं है। डायगोनल की वैल्यू भी पता है 41 सेंटीमीटर है, जिसको हम हाइपोटेन्यूज मान रहे हैं। ए बी की वैल्यू भी पता है 40 सेंटीमीटर है, जिसको हम परपेंडिकुलर मान रहे हैं एंड जिसको हम लेंथ भी बोलेंगे। ए डी जो है उसको हम ब्रेथ बोलते हैं अगर हम रेक्टेंगल की बात करें, और अगर सिर्फ हम उसे राइट एंगल ट्राइंगल के फॉर्म में देखें तो उसे हम बेस मान रहे हैं, ठीक है। लेकिन उसकी वैल्यू हमें नहीं पता है। अगर हमें पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल चाहिए, ठीक है, तो हमें लेंथ और ब्रेथ जानना दोनों बहुत ज़रूरी है। मतलब हमें ए डी जो ब्रेथ है और जिसको हमने बेस भी माना है उसकी वैल्यू फाइंड करनी पड़ेगी, तो हम बस वही कर देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या लिखना होगा, सबसे पहले हम लिख देते हैं हमने क्या किया, draw a rectangle A B C D. हमने क्या किया, एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया A B C D, in which, in which B D is a diagonal. उसमें हमने क्या माना, बी डी क्या है, डायगोनल है, ठीक है। इतना समझ में आया। बी डी क्या देके रखा हुआ है, बी डी जो कि डायगोनल है, हमें क्या देके रखा हुआ है, 41 सेंटीमीटर, ठीक है। और उसके बाद ए बी जिसको हमने क्या माना है, जिसको लेंथ बोलते हैं, अकॉर्डिंग टू रेक्टेंगल हम ए बी को क्या मानते हैं, लेंथ मानते हैं, वो क्या देके रखा हुआ है, 40 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना समझ में आया। और हमें क्या दिख गया कि एंगल ए क्या है, यहाँ पर भी कॉमा लगा देते हैं, एंगल ए क्या है, एंगल ए 90 डिग्री है, ठीक है। इतना समझ में आया। इसका मतलब क्या है, so triangle, so triangle B A D, या जिसको हम ए बी डी भी बोल सकते हैं, बी ए डी बोलो या ए बी डी बोलो, is a right triangle. तो ये क्या बन गया, राइट Triangle बन गया है, ठीक है। अब बात राइट Triangle की हो रही है तो फॉर्मूला कौन सा लग जाएगा, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। कौन सा फॉर्मूला लग जाएगा, हम क्या लगा देंगे, बाय यूजिंग पाइथागोरस थ्योरम। अब पाइथागोरस थ्योरम लगा रहे हैं तो फॉर्मूला क्या रहता है, हमें अच्छे से पता है, hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, यही फॉर्मूला रहता है, ठीक है। हाइपोटेन्यूज हम किसको मान रहे हैं, बीडी को मान रहे हैं, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे BD square is equals to perpendicular किसको मान रहे हैं, एबी को मान रहे हैं, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, ए बी स्क्वायर। और बेस हम मान रहे हैं एडी को, तो हम क्या लिख देंगे यहाँ पे, बेस की जगह एडी स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या करना है, अब हमें वैल्यू पुट करनी है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। बीडी की वैल्यू हमें नहीं पता है, सॉरी सॉरी बीडी की वैल्यू हमें पता है, क्या दे के रखी हुई है, 41, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 41 का स्क्वायर, ठीक है। ए बी की वैल्यू 40 दे के रखी हुई है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे 40 का स्क्वायर। और जो ए डी है वो हमें नहीं पता है, ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, ए डी को एज इट इज लिख देंगे, ए डी का स्क्वायर, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, 41 का स्क्वायर निकालना पड़ेगा, मतलब 41 मल्टीप्लाई बाय 41 हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कर देते हैं 41 मल्टीप्लाई बाय 41, 1 वन ज़ा वन, वन फोर ज़ा फोर, फोर वन ज़ा फोर, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन। तो आंसर क्या आ रहा है यहाँ पे, आंसर हमारा आ रहा है 1681। क्या आंसर आ रहा है यहाँ पे, 1681, ठीक है। या तो आप पहले इसको सॉल्व करके फिर ट्रांसफ़र कर सकते हो वैल्यूज़, या पहले अपन ट्रांसफ़र कर देते हैं। जैसे कि आपको दिख रहा होगा निकालना हमें ए डी स्क्वायर है, साथ में 40 का स्क्वायर दे के रखा हुआ है, किस साइड दे के रखा हुआ है, राइट हैंड साइड। हम क्या करेंगे, उसको अपोजिट साइड ले आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर पॉजिटिव फॉर्म में था, इक्वल टू के अपोजिट साइड जाके किस फॉर्म में हो जाएगा, नेगेटिव फॉर्म में। मतलब हम इसे कैसे लिखने वाले हैं, 41 का स्क्वायर माइनस 40 का square is equals to A D square, ठीक है। इतना समझ में आया। अब जैसे ही हमने 41 का स्क्वायर करा, हमारी वैल्यू क्या आई, जैसे ही हमने 41 का स्क्वायर करा हमारी वैल्यू आई है 1681 माइनस जैसे ही हम 40 का स्क्वायर करेंगे हमारी वैल्यू आ जाएगी 1600। साथ में क्या देके रखा हुआ है, एडी का स्क्वायर, हम यहाँ पे क्या लिख देंगे, एडी का स्क्वायर लिख देंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। अब 1681 में से 1600 हम माइनस कर देंगे, क्या वैल्यू आएगी, 81 वैल्यू आएगी एंड यहाँ पे क्या है, एडी का स्क्वायर है, ठीक है। इतना समझ में आया। अब जब हम स्क्वायर हटाते हैं तो हमें पता है अपोजिट साइड क्या लग जाता है, रूट लग जाता है, तो हम क्या करेंगे, रूट लगा देंगे, रूट 81 हो जाएगा एंड यहाँ पर एडी हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। अब रूट आप डायरेक्ट करना चाहो तो भी कर सकते हो, जैसे कि 81 कैसे आता है, 9 मल्टीप्लाई बाय 9 करके 81 ले आते हैं हम, ऐसे भी कर सकते हो, या फिर आप चाहो तो प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड यूज़ कर सकते हो। 81 3 से हम कर देंगे, 3 टू ज़ा सिक्स, टू कैरी गया, 3 सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, अगेन 3 से हो जाएगा, 3 नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, अगेन 3 से हो जाएगा, 3 थ्री ज़ा नाइन एंड देन अगेन 3 से 3 वन ज़ा थ्री, ठीक है। ये हमने क्या किया, ये हमने प्राइम फैक्टराइजेशन निकाला और फैक्टर्स निकाल दिए 81 के। तो फैक्टर्स क्या आए हैं, 3 multiply by 3 multiply by 3 multiply by 3 and यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एडी है, ठीक है। इतना आया समझ में। उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था कि हम पेयर्स बनाते हैं, तो यहाँ पर एक पेयर बन गया, यहाँ पर एक पेयर बन गया, ठीक है। और हर पेयर में से हम क्या करते हैं, हर पेयर में से हम एक फैक्टर को बाहर निकालते हैं, ठीक है। तो हम निकाल देंगे यहाँ पे, ठीक है। तो इस, इस पेयर में से क्या बाहर निकल जाएगा, 3 बाहर निकल जाएगा एंड इस पेयर में से भी 3 बाहर निकल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर एडी है, तो क्या आया, 3 मल्टीप्लाई बाय 3 9 सेंटीमीटर, मतलब एडी की क्या वैल्यू आई है, एडी की वैल्यू आई है 9 सेंटीमीटर। अब आप ध्यान से देखो एडी क्या है, एडी ब्रेथ है। क्या है एडी, एडी ब्रेथ है, हम यहाँ लिख देते हैं AD is a breadth of rectangle A B C D, ठीक है। ए बी सी डी रेक्टेंगल का ए डी क्या है, ब्रेथ है, ठीक है। और ए डी की वैल्यू क्या निकल गई है, ए डी की वैल्यू निकल गई है 9 सेंटीमीटर। क्या निकली है ए डी की वैल्यू, यहाँ पर लिख देते हैं ए डी की वैल्यू निकली है 9 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें बेसिकली निकालना क्या था, हमें निकालना था पेरीमीटर ऑफ द रेक्टेंगल। क्या निकालना है हमें, हमें निकालना है Perimeter of rectangle, ठीक है। हम क्या कर सकते हैं, या हम फॉर्मूला पुट कर सकते हैं, या हम क्या कर सकते हैं डायरेक्टली हमें पता है किसी भी फिगर का अगर हमें निकालना है पेरीमीटर, सारे साइड्स को हम क्या कर देते हैं, सम कर देते हैं। तो हम A B plus B C plus C D plus A D करके भी वैल्यू निकाल सकते हैं, या फिर पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला पुट करके भी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, हम डायरेक्ट सारे साइड्स को कर देते हैं सम, हमारा ईजिली क्या निकल जाएगा, पेरीमीटर निकल जाएगा, ठीक है। तो क्या दे के रखा है, साइड्स कौन कौन सी हैं, A B plus B C plus C D plus D A, ये चारों साइड्स हैं, चारों साइड्स को हम क्या कर देंगे, सम कर देंगे। ए बी दे के रखा हुआ है 40 सेंटीमीटर, ठीक है। बी सी क्या दे के रखा हुआ है, जो ए डी की वैल्यू है वही बी सी की वैल्यू होगी, मतलब ये 9 सेंटीमीटर है, ये भी 9 सेंटीमीटर हो जाएगा, और ए बी जो है वो सी डी के इक्वल हो जाएगा, मतलब सी डी भी क्या है 40 सेंटीमीटर, क्योंकि रेक्टेंगल के अपोजिट साइड्स क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं, इतना तो हमें पता है, बचपन से पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 40 सेंटीमीटर हो गया, तो बी सी क्या हो जाएगा, 9 सेंटीमीटर। सी डी क्या हो जाएगा, सी डी कहाँ पे है, सी डी यहाँ पे है, सी डी भी हो जाएगा 40 सेंटीमीटर। और उसके बाद डी ए क्या हो जाएगा, डी ए हो जाएगा 9 सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब हमें क्या कर देना है, अब हम सम कर देंगे। सम करने पे आंसर क्या आएगा, जल्दी से बताइए, सम करने पे आंसर क्या आ रहा है, 40 प्लस 40 80 हो जाएगा, 80, और यहाँ पे 9 प्लस 9 कितना हो जाता है, 18 हो जाता है, ठीक है। तो क्या आएगा यहाँ पे आंसर आ जाएगा 98 सेंटीमीटर। मतलब पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल कितना निकला है हमारा, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल हमारा निकला है 98 सेंटीमीटर। और हमसे क्या बोला गया था, हमें क्या निकालना है, पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल ही निकालना है, ठीक है। इतना आया समझ में, बस ऐसे ही हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना था। तो आप जल्दी से कर लीजिए इसे नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए इस क्वेश्चन को नोट डाउन। आया समझ में, आ रहा है समझ में, जल्दी से बताइए। आ रहा है तो जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को, कमेंट कर दीजिए एंड शेयर कर दीजिए। अब क्या करना है, अब क्वेश्चन 8 सॉल्व करना है, ठीक है। क्या बोल रहा है question 8, the diagonals of a rhombus measures 16 centimetre and 30 centimetre. हमें क्या दे के रखा हुआ है, डायगोनल्स दे के रखे हुए हैं, किसके, रोम्बस के, ठीक है। एक 16 सेंटीमीटर का है और एक कितना है, 30 सेंटीमीटर का। हमसे क्या बोला जा रहा है, फाइंड इट्स पेरीमीटर। हमें क्या करना है, पेरीमीटर फाइंड करना है। किसका, रोम्बस की बात चल रही है तो ऑफ कोर्स हमें किसका फाइंड करना होगा, रोम्बस का ही पेरीमीटर फाइंड करना होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, रोम्बस बना लेंगे। यहाँ पे ये हमने क्या किया, ये हमने रफ डायग्राम ड्रॉ कर लिया, हमने रोम्बस यहाँ पर बना लिया है, ठीक है। अब बात किसकी हो रही है, बात डायगनल्स की हो रही है, तो डायगनल्स भी ड्रॉ कर देते हैं। ये एक डायगनल हो गया और ये दूसरा डायगनल हो गया, ठीक है। अब हम उसे नाम दे देते हैं A B C D, A B C D, ठीक है। इतना समझ में आया। ये ए बी सी डी क्या है, ये ए बी सी डी हमारा रोम्बस है, ठीक है। उसके बाद हमें क्या देके रखा हुआ है, डायगनल्स देके रखे हुए हैं, डायगनल्स के मेजर्स देके रखे हुए हैं। आपको यहाँ पे दिख रहा होगा जो बी डी डायगनल है वो सी ए डायगनल से छोटा है। सी ए बोलो या ए सी बोलो, ए सी एक डायगनल है, बी डी एक डायगनल है, लेकिन हमें ये डिफरेंस समझ आ रहा है जो बी डी डायगनल है वो ए सी से छोटा है। तो ये जो छोटा मेजरमेंट 16 सेंटीमीटर दे के रखा है वो हम किसका मान लेंगे, बी डी का। और ये जो 30 सेंटीमीटर दे के रखा है वो किसका मेजरमेंट मान लेंगे हम, ए सी डायगनल का मेजरमेंट मान लेंगे, ठीक है। इतना आया समझ में। तो यहाँ पर हम लिख लेते हैं बी डी हम मान रहे हैं किसको, 16 सेंटीमीटर, एंड ए सी हम कितना मान रहे हैं, ए सी हम मान रहे हैं 30 सेंटीमीटर, ठीक है। इतना समझ में आया आपको? जल्दी से बताइए इतना आया समझ में। और फाइंड क्या करना है हमें, पेरीमीटर फाइंड करना है। अगर आपको पता हो रोम्बस की प्रॉपर्टी तो आपको ये भी पता होगा कि ये एंगल कितना होता है, ये एंगल हो जाता है 90 डिग्री का। कितना हो जाता है ये एंगल, ये एंगल हो जाता है 90 डिग्री का। हम इस पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन को ओ मान लेते हैं, ठीक है। इसका मतलब क्या है, ये जो एंगल ए ओ बी बन रहा है वो कितना हो जाएगा हमारा, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा, 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। इतना समझ में आया। तो सबसे पहले तो हम लिख लेते हैं हमने क्या क्या किया है। सबसे पहले तो हमने रोम्बस ड्रॉ किया है तो वही लिख देंगे, draw a rhombus A B C D in which in which हमें क्या दिख रहा है, B D and A C are diagonals. हमें क्या दिख रहा है, बी डी और ए सी क्या है, डायगनल्स हैं, ठीक है। इतना समझ में आया। और हमने क्या देखा है, हमने देखा है कि पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन हमने क्या माना है, ओ माना है, ठीक है। हमें ये पता है कि हमें वैल्यूज देकर रखी हुई हैं, तो हम यहाँ पर वैल्यूज भी लिख देंगे। गिवन क्या देके रखा हुआ है, डायगोनल की वैल्यूज देके रखी हुई हैं, तो बी डी हमने कितना माना है, given B D is equals to 16 centimetre, ठीक है, and A C is equals to 30 centimetre, ठीक है। इतना समझ में आया। अब जब हमसे पूछा क्या जा रहा है कि हमें निकालना है पेरीमीटर, तो हमें ए बी की वैल्यू चाहिए रहेगी, बी सी की वैल्यू चाहिए रहेगी, सी डी की वैल्यू चाहिए रहेगी और ए डी की भी वैल्यू चाहिए रहेगी, ताकि हम क्या कर दें, चारों साइड्स को सम कर दें, ठीक है। इतना आपको पता होगा, जब भी हम क्या निकालते हैं, किसी भी फिगर का पेरीमीटर निकालते हैं, हम सारे साइड्स को सम करते हैं। तो निकालना क्या है, हमें पेरीमीटर ऑफ अ रोम्बस निकालना है, तो हमें चारों साइड्स को क्या करना होगा, प्लस करना होगा। इतना समझ में आया आपको? और हमें क्या दिख रहा है, एंगल ए ओ बी क्या है, 90 डिग्री है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं, यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, we know that, we know that angle A O B is equals to 90 degree, ठीक है। एंगल ए ओ बी हमने क्या माना है, माना क्या है, ए, ए ओ बी 90 डिग्री ही होगा। सिर्फ ए ओ बी 90 डिग्री नहीं होगा, जो बाकी एंगल्स भी यहाँ पर आपको बीच में दिख रहा है ना रोम्बस के, वो भी आपको 90 डिग्री ही मिलेंगे, लेकिन अभी सिर्फ हम ए ओ बी ही लेकर चल रहे हैं, ठीक है। तो हमने क्या माना, हमने माना नहीं, हमें पता है, we know that angle A O B is equals to 90 degree, ठीक है। इतना समझ में आया। अब अगर हम ट्राइंगल ए ओ बी को देख, देखें सिर्फ, तो हमें ओ बी की भी वैल्यू चाहिए, ओ ए की भी वैल्यू चाहिए और ए बी की भी वैल्यू चाहिए। चाहिए कि नहीं चाहिए? बिल्कुल चाहिए है। तो अगर हम बात करें ओ ए साइड की, किसकी बात करें, ओ ए साइड की, तो हमें ये पता है कि अगर ए सी 30 सेंटीमीटर है तो ओ ए आपको हाफ दिख रहा होगा, ए सी का हाफ आपको ओ ए दिख रहा होगा, तो ओ ए कितना हो जाएगा, 15 सेंटीमीटर हो जाएगा। होगा कि नहीं होगा, जल्दी बताइए। सबसे पहले तो हमने लिखा है we know that angle A O B is equals to 90 degree, so, so triangle A O B is a right triangle, ठीक है। इतना हमें समझ में आ गया है कि ट्राइंगल ए ओ बी क्या है, ए ओ बी राइट ट्राइंगल है हमारा, ठीक है। उसमें भी हमें क्या चाहिए, ओ ए चाहिए। क्या चाहिए हमें, हमें चाहिए है ओ ए। तो अगर ओ ए की बात करें वो क्या है, हाफ ऑफ ए सी दिख रहा है आपको, जल्दी से बताइए। ओ ए आपको हाफ ऑफ ए सी दिख रहा होगा, ए सी डायगोनल है और डायगोनल का हाफ ओ ए हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, हाफ ऑफ ए सी, ए सी कितना दे के रखा है, थर्टी, ठीक है। तो जैसे ही हम क्या कर देंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, टू वन ज़ा टू, टू फिफ्टीन ज़ा क्या होता है, थर्टी होता है। तो इसका मतलब क्या है, फिफ्टीन सेंटीमीटर आंसर आ रहा है हमारा। ओ ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, फिफ्टीन सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक है। इतना समझ में आया। अब हमें क्या चाहिए, ओ बी की भी वैल्यू चाहिए। अगर आप ध्यान से देखो बी डी का हाफ ओ बी दिख रहा होगा आपको। अगर बी डी सिक्सटीन सेंटीमीटर है तो बी डी का हाफ ओ बी कितना हो जाएगा, एट सेंटीमीटर। कैसे देख लेते हैं यहाँ पे, O B is equals to half of half of B D. इसका मतलब क्या है, हाफ मल्टीप्लाई बाय बी डी क्या दे के रखा हुआ है, सिक्सटीन सेंटीमीटर, हम यहाँ पे सिक्सटीन लिख देंगे। अब हम क्या करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, तो आंसर क्या आएगा, आंसर हमारा आ जाएगा एट सेंटीमीटर। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है ओ बी की वैल्यू क्या निकली, एट सेंटीमीटर निकली है। क्या निकली है, एट सेंटीमीटर निकली है, ठीक है। इतना आया समझ में। अब मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था, 90 डिग्री के सामने वाला एंगल क्या हो जाता है, सॉरी 90 डिग्री के सामने वाली साइड क्या हो जाती है, हाइपोटेन्यूज, मतलब ए बी क्या हो जाएगी, ए बी हो जाएगी हाइपोटेन्यूज, ठीक है। इतना समझ में आया। अब ओ बी को हम क्या मान लेते हैं, ओ बी को हम मान लेते हैं बेस, और ओ ए को हम क्या मान लेते हैं, ओ ए को हम मान लेते हैं परपेंडिकुलर, ठीक है। इतना समझ में आया। तो अब बात किसकी कर रहे हैं हम, ट्राइंगल ए ओ बी की बात कर रहे हैं, जिसमें हमें ओ ए की भी वैल्यू हमने निकाल दी है, ओ बी की भी वैल्यू निकाल दी है। अब वैल्यू किसकी निकालनी है, ए बी की, मतलब हाइपोटेन्यूज की वैल्यू निकालनी है। तो कौन सा थ्योरम लग जाएगा, थ्योरम यहाँ पे लग जाएगी by using Pythagoras theorem. Right angle की बात कर रहे हैं तो थ्योरम ना लगे ऐसा हो ही नहीं सकता, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, थ्योरम लगा देंगे। यहाँ पर हम लिख देंगे by using पाइथागोरस थ्योरम, ठीक है। थ्योरम क्या बताई थी मैंने आपको? Hypotenuse square is equals to perpendicular square plus base square, ठीक है। हाइपोटेन्यूज क्या है? हाइपोटेन्यूज क्या है? ए बी है, तो हम यहाँ पे क्या लिख देंगे? ए बी का स्क्वायर। परपेंडिकुलर क्या है? परपेंडिकुलर हमें दिख रहा है ओ ए, मतलब ओ ए का स्क्वायर। और बेस हमें क्या दिख रहा है? बेस हमें दिख रहा है ओ बी, मतलब ओ बी का स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया? अब ए बी की वैल्यू तो हमें निकालनी है, तो ए बी स्क्वायर हम एज इट इज रहने देंगे। ओ ए की वैल्यू जस्ट अभी निकाली है, कितनी आई है? 15, तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? 15 का स्क्वायर। ओ बी की भी वैल्यू निकाली तो कितनी आई है? 8 सेंटीमीटर, तो ओ बी की जगह हम क्या लिख देंगे? 8 का स्क्वायर, ठीक है। इतना समझ में आया? अब हम क्या कर देंगे, इसे सॉल्व कर देंगे। A B square is equals to, A B square is equals to 15 का स्क्वायर करेंगे तो आंसर क्या आएगा? 225 प्लस 8 का स्क्वायर करेंगे तो आंसर क्या आएगा? 64। अब हम क्या कर देंगे, इसको सम कर देंगे, ठीक है। ए बी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू, जब हम सम करेंगे 5 प्लस 4 कितना आएगा? 9, 2 प्लस 6 कितना आ जाएगा? 8, एंड यहाँ पर 2 है तो यहाँ पर क्या आएगा? आ गया 289 हमारा आंसर आ गया। अब हमें ए बी की वैल्यू निकालनी है तो स्क्वायर तो हटाना पड़ेगा। स्क्वायर हटाएंगे तो अपोजिट साइड क्या आ जाएगा? रूट आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम लगा देंगे रूट, रूट 289, ठीक है। इतना समझ में आया? जल्दी से बताइए, इतना समझ में आया? अब हमें क्या करना है, अब हमें क्या करना है, रूट से वैल्यूज निकालनी है, मतलब 289 के हम क्या निकाल देंगे, फैक्टर्स निकाल देंगे, ठीक है। इतना समझ में आया? जल्दी से बताइए। अगर आप 289 का पता करें या एलसीएम भी निकालें तो आपको पता है क्या मिलेगा, 289 सिर्फ 17 की टेबल में आता है। कैसे? 17 17 ज़ा, और 17 क्या है, प्राइम नंबर है, ठीक है। मतलब 289 और किसी की भी टेबल में नहीं आता है, सिर्फ 17 की टेबल में आता है। करके देख लो, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, फोर कैरी यहाँ पे जाएगा, सेवन वन ज़ा सेवन प्लस फोर कितना हो जाएगा, 11, क्रॉस साइन यहाँ पे आएगा, वन सेवन ज़ा सेवन, वन वन ज़ा वन, तो आंसर क्या आ रहा है, 289। इसका मतलब क्या है, 17 17 ज़ा हमें क्या मिलेगा, 289, तो यहाँ पे भी 17 होगा और यहाँ पे 17 वन ज़ा 17। तो फैक्टर्स क्या मिल रहे हैं, 17 और 17 ही फैक्टर्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, A B is equals to सेवनटीन मल्टीप्लाई बाय सेवनटीन। और हमें क्या पता है, हम क्या बनाते हैं, पेयर। तो एक ही पेयर हमें दिख रहा है सेवनटीन मल्टीप्लाई बाय सेवनटीन, और पेयर में से हम सिर्फ एक ही फैक्टर को बाहर निकालते हैं। ये भी हमें पता है सिर्फ एक फैक्टर ही बाहर निकल पाता है। तो हम क्या करेंगे, हम क्या करेंगे जल्दी से बताइए, सिर्फ सेवनटीन को ही रूट से बाहर निकालेंगे। क्या करेंगे हम, सिर्फ सेवनटीन को ही रूट से बाहर निकालेंगे। इसका मतलब क्या है, ए बी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ए बी की वैल्यू आ जाएगी सेवनटीन सेंटीमीटर। क्या आ जाएगी ए बी की वैल्यू, ए बी की वैल्यू आ जाएगी सेवनटीन सेंटीमीटर। इतना समझ में आया। अब हमें क्या पता है, अब हमें पता है रोम्बस के सारे साइड्स क्या रहते हैं, इक्वल रहते हैं। तो A B, B C, C D और ए डी तो सेम ही आने वाला है, उनका मेजरमेंट सेम ही आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं we know that, we know that in rhombus all sides are equal. हमें क्या पता है रोम्बस में सारे साइड्स क्या रहते हैं, सारे ही साइड्स इक्वल रहते हैं। ठीक है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि A B is equals to B C is equals to C D is equals to D A is equals to seventeen centimetre हो जाएगा। चारों ही साइड्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, सेवनटीन सेंटीमीटर हो जाएगी। अब फाइंड क्या करना है हमें, हमें फाइंड करना है पेरीमीटर। क्या फाइंड करना है हमें, पेरीमीटर फाइंड करना है किसका, रोम्बस का। तो पेरीमीटर फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे, चारों साइड्स को प्लस कर देंगे, मतलब A B plus B C plus C D plus D A हो जाएगा। ठीक है, इतना समझ में आया। अब चारों की ही वैल्यू सेवनटीन सेंटीमीटर है, तो हम क्या करेंगे, seventeen centimetre plus seventeen centimetre plus seventeen centimetre plus seventeen centimetre. तो वैल्यू क्या आ जाएगी, ऐड करने पे वैल्यू क्या आएगी, सेवन प्लस सेवन कितना होगा, फोर्टीन, फोर्टीन प्लस सेवन कितना हो जाएगा, twenty one, twenty one plus seven कितना हो जाएगा, ट्वेंटी एट।
मतलब यहाँ पे एट आ रहा है, ठीक है। टू कैरी चली जाएगी, two plus one three, three plus one four, four plus one five, five plus one six. तो यहाँ पे क्या आया, सिक्सटी एट सेंटीमीटर हमारा आंसर आया है। मतलब क्या है, पेरीमीटर ऑफ रोम्बस, ठीक है, पेरीमीटर ऑफ रोम्बस क्या आया है, पेरीमीटर ऑफ रोम्बस क्या निकला है, सिक्सटी एट सेंटीमीटर निकला है, ठीक है। इतना आया समझ में, हमसे पूछा गया था पेरीमीटर निकालना है तो हमने निकाल दिया है, ठीक है। समझ में आया इतना तो आप जल्दी से कर लीजिए इसे नोट डाउन, जल्दी से कर लीजिए आप इसे नोट डाउन। कर लिया आपने नोट डाउन? तो यहाँ पे होती है हमारी exercise 6.5 कंप्लीट। हमने हर एक क्वेश्चन कर दिया है सॉल्व। अगर आपको समझ में आई है वीडियो तो करना क्या है, इस वीडियो को लाइक करना है, कमेंट करना है एंड शेयर कर देना है, एंड जाना है यूट्यूब चैनल पर एंड कर देना है Magnet Brains को सब्सक्राइब। ये रही हमारी एप्लीकेशन, ये रही हमारी वेबसाइट, ये रहे हमारे टॉप कोर्सेज जो आपको प्रोवाइड कराते हैं free of cost quality education. E books and e notes की जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। एंड ये रहे हमारे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि YouTube, Facebook, Instagram, Telegram, WhatsApp, Twitter. आप इन पे भी जाके विजिट कर सकते हैं एंड कर सकते हैं Magnet Brains को फॉलो। अब इससे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको क्या पढ़ाने वाली हूँ ये जानने के लिए करना क्या होगा, यूट्यूब चैनल पर जाके कर देना होगा Magnet Brains को subscribe. Thank you so much.